हेलो एवरीवन, मैं प्रवेश मान आपके अपने यूट्यूब चैनल OU Class पर आप सबका स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट्स, IGNOU के जितने भी बच्चे हैं उनके लिए हमने एडमिशन गाइड स्टार्ट की है, जिसकी तीन वीडियो हम अपलोड अपलोड कर चुके हैं ऑलरेडी। अब ये फोर्थ वीडियो हम अपलोड करने जाएंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि IGNOU से आप अपना आईडी कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप सब लोग रजिस्ट्रेशन कराते हो सबसे पहले, फिर आप एडमिशन फॉर्म फिल करते हो, उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो, ये आपका प्रोसीजर है एडमिशन का। उसके बाद आप फीस पेमेंट करते हो, फिर आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है। एडमिशन कंफर्म होने का आपको वेट करना होता है। एडमिशन कंफर्मेशन आपको टू टू फोर्टी फाइव डेज में आ सकता है, ठीक है। कब आता है, कैसे आता है, उसकी हम वीडियो बना चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि आपको अपना जो आईडी कार्ड है वो आप आईडी कार्ड कैसे डाउनलोड करोगे, ठीक है। तो ये वीडियो जो भी ओडीएल का बच्चा है या ऑनलाइन का बच्चा है, दोनों के लिए हेल्पफुल है। दोनों के लिए मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपना आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी ओडीएल का बच्चा है उसको जो ये लिंक है इस लिंक पर जाना है और इस लिंक पर जाकर आपके सामने जो विंडो खुलेगी वो IGNOU का एडमिशन पोर्टल खुलेगा, ठीक है। वहां पर जाकर आपको क्या करना है, अपना आईडी कार्ड डाउनलोड करना है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, कोई भी अपने आप खुद से कर सकता है, किसी को कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी डाउनलोड कर सकते हो, लैपटॉप से डाउनलोड कर सकते हो, किसी भी चीज़ से, जो भी आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, इंटरनेट उसमें वर्किंग है, आप डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। ऐसे ही अगर आप ऑनलाइन के बच्चे हो तो ऑनलाइन के लिए ये लिंक है, इस लिंक पर आप जाकर अपना आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो आपको मैं दिखा देता हूं, आप चाहे इस लिंक पे चले जाओ या इस लिंक पे चले जाओ, दोनों लिंक में आपको सेम फॉर्मेट आपको ओपन होएगा। वो फॉर्मेट मैं आपको दिखा देता हूं कैसे क्या होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जब आप कोई किसी भी लिंक पे जाओगे, यानी कि अगर आप ओडीएल के बच्चे हो तो इस लिंक पे जाना है, ऑनलाइन के बच्चे हो तो आपको इस लिंक पे जाना है, ओडीएल के इस लिंक पे जाना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप ओडीएल के बच्चे हो, ठीक है, तो आप इस लिंक पे चले गए। जैसे ही आप इस लिंक पे जाओगे तो आपके सामने विंडो ओपन होएगी जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन मांगेगा, जिसमें आपका यूजर नेम और पासवर्ड मांगेगा। वो यूजर नेम पासवर्ड मतलब जब आपने एडमिशन लिया था तो आपने एक यूजर नेम और पासवर्ड क्रिएट किया था, ठीक है। उसके बारे में भी मैं आपको बता चुका हूँ, रजिस्ट्रेशन मेल आता है उसमें लिखा होता है, ठीक है। आपको याद भी रखना है और याद नहीं रखोगे तो आप रिट्रीव भी कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। जैसे ही आप लॉगिन कर लोगे, या तो आप ऑनलाइन के बच्चे हो या ओडीएल के, कोई दिक्कत नहीं है, लॉगिन करोगे, बस आपका लॉगिन पोर्टल जो एडमिशन पोर्टल है वो डिफरेंट है, बाकी सब कुछ सेम है डाउनलोड करने के लिए, क्या आईडी कार्ड डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। तो जैसे ही आप आईडी कार्ड डाउनलोड करने के लिए लॉगिन करोगे, लॉगिन करने के बाद आपके सामने विंडो ओपन हो जाएगी IGNOU का एडमिशन पोर्टल। वहां पर आपको दिखेगा कि यहां पर आपका होम ऑलरेडी आपका होम ओपन हुआ होगा। आपको क्या करना है, माई एप्लीकेशन पर जाना है, माई एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप माई एप्लीकेशन पर क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा जिसमें आपकी क्या दी हुई है, एप्लीकेशन समरी दी हुई है, जिसमें आपका यहाँ पर कंट्रोल नंबर दिया होगा, उसके बाद एनरोलमेंट नंबर, फिर आपने किस कोर्स में अप्लाई किया है, उसके बाद आपका रीजनल सेंटर, उसके बाद आपका स्टडी सेंटर, ठीक है। उसके बाद आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे डाउनलोड करने के, तीनों चीज को आप डाउनलोड कर सकते हो, आपकी इच्छा है। वैसे हमने क्या डाउनलोड करना है, अपना आईडी कार्ड डाउनलोड करना है, ठीक है। पहले लिंक में आप देखोगे कि प्रिंट पेमेंट एक्नॉलेजमेंट, यहां पर आप क्लिक करोगे तो आप अपनी जो आपने एक्नॉलेजमेंट मतलब जो आपने फीस पेमेंट की थी उसकी रिसिप्ट आपको मिल जाएगी। दूसरा ऑप्शन आपको आ रहा है प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म, जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म है आप यहां पर क्लिक करोगे तो आपको आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है आप उसको डाउनलोड कर सकते हो और फ्यूचर पर्पज के लिए अपने पास स्टोर रख सकते हो। आपके एप्लीकेशन फॉर्म में आपकी सारी डिटेल गिवन होगी, ठीक है। उसके बाद जब ये ये दोनों प्रोसेस तो आपके होंगे एडमिशन कंफर्म होने से पहले, ठीक है। एडमिशन कंफर्म होने के बाद आपका ये एक नया ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, जहां पर आपका लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, एडमिशन स्टेटस में लिखा हुआ है एडमिशन कंफर्म और डाउनलोड योर आईडी कार्ड। अब आपको क्या करना है, जो ये ग्रीन टैब है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप ग्रीन टैब पे क्लिक करोगे आपका आईडी कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, जो कि पीडीएफ फॉर्म में होगा। और उसमें IGNOU ने क्लियरली लिखा है, क्या लिखा है देखिए यहाँ पे, ID card use your enrolment number as password. ये फाइल आपकी पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगी, जिसमें आपको अपना आईडी कार्ड डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, अपना एनरोलमेंट नंबर वहां पर डालना, आपका आईडी कार्ड ओपन हो जाएगा। आप उस आईडी कार्ड को प्रिंट कराकर अपने पास सेफ रख सकते हैं। आईडी कार्ड को आपको कहीं स्टैंप लगवाने की जरूरत नहीं है, वो इलेक्ट्रॉनिक साइन होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका आईडी कार्ड वैलिड है। आपको अपना आईडी कार्ड थ्रू द आपका जो भी प्रोसेस रहेगा IGNOU का अपने पास रखना है, आपके पास आईडी कार्ड होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट इसमें ऑप्शन आ रहा है आपका कैंसिलेशन का। कैंसिलेशन का पॉलिसी सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया, रिफंड पॉलिसी सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया, कैसे कैंसिलेशन हो रहा है सबको डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो हमारे प्रीवियस वीडियो को देखो, आपको सब पता लग जाएगा, ठीक है। इसमें आपको बस किस चीज का ध्यान रखना है कि आपको अपने किसका ध्यान रखना है, एडमिशन सेशन का ध्यान रखना है, ठीक है। बच्चों को यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होती है आईडी कार्ड डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। जैसे कि अभी फिलहाल करंट जो एडमिशन चल रहे हैं July 2022 सेशन के चल रहे हैं, तो आप जैसे ही एडमिशन पोर्टल पे जाओगे वहां पर आपका admission portal login ID user name का जो आपको ऑप्शन देगा वो किसका देगा, July 2022 का, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको दिखाया हुआ है, ये जो रजिस्ट्रेशन डिटेल आपकी दी हुई है यहाँ पे रजिस्टर यूजर यहाँ पे लॉगिन कर सकता है, ठीक है। तो लॉगिन करने के लिए जब ये विंडो लॉगिन करने के लिए कब खुलेगी, जब आप इस लिंक पे या तो इस लिंक पे जाओगे या इस लिंक पे, ओडीएल का बच्चा है तो इस लिंक पे, ऑनलाइन का बच्चा है तो इस लिंक पे, तो आपके सामने कौन सी विंडो हो जाएगी, ये वाली विंडो खुलेगी, ठीक है। ये टोटल आपकी एडमिशन वाली विंडो खुलेगी, इसको स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपके सामने ये रजिस्टर यूजर लॉगिन वाला ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना यूजर नेम डालना है, पासवर्ड डालना है, ठीक है, और ये आपको कोड डालना है। यहाँ पर आपको लॉगिन करके सबमिट कर देना, तो आपका आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहाँ पर एडमिशन सेशन पे जोर मैंने क्यों दिया, लास्ट वीडियो में हमने एडमिशन सेशन क्लियरली आपको बताया कि आप कैसे पता लगा सकते हो। आपको अपना एडमिशन सेशन जरूर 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 पता होना चाहिए, ध्यान रहे, ठीक है। तो आपको जब अपना एडमिशन सेशन पता होगा तो आप लॉगिन करने में बहुत ईजी रहोगे, ठीक है, क्योंकि July 2022 सेशन के बच्चे लॉगिन कर सकते हैं इस पोर्टल में, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन July 2022 से पहले वाले बच्चे इस पोर्टल में लॉगिन नहीं कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये पोर्टल किन के लिए है, July 2022 सेशन के लिए। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहां पर देखो लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, previous admission portal. Previous admission जो आपका पोर्टल है वहां पर आपको जाना है। उस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने ये ओपन हो जाएंगे, ये सारे जितने भी आपके प्रीवियस ईयर के आपके पोर्टल है वे सारे आपको यहाँ पे एडमिशन पोर्टल मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे कि ओल्ड स्टूडेंट है जो बिफोर जनवरी 2022 का से भी पहले का बच्चा है, ठीक है, वो इस लिंक पर जाकर अपना आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी ये सारे आपके एडमिशन सेशन है, ये आपको पता होना चाहिए। ऑनलाइन ऑफलाइन मोड के इसमें अलग लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो आप उस लिंक पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने सेम वही प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, ये विंडो आएगी, इस पर आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपकी समरी खुल जाएगी, होम पेज होगा, वहां पर आपको माई एप्लीकेशन पे जाना है और यहां से आपको अपना आईडी कार्ड डाउनलोड कर लेना है। ये ग्रीन टैब पर, ये बहुत सिंपल प्रोसेस है आपको अपना आईडी कार्ड डाउनलोड करने का। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। हमारे यूट्यूब चैनल OU Class को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Bye bye, take care.